हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मयंक रस्तोगी और आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं एयर कंडीशन पे। इससे जुड़े कई लोगों के सामने कुछ सवाल होते हैं जिनके वो जवाब कई बार ढूंढते हैं बट नहीं मिलते कि एयर कंडीशन जो होता है कैसे वर्क करता है, क्या प्रोसेस होता है। और दो तरीके के जैसे आपने सुने होंगे एयर कंडीशन, एक होता है इन्वर्टर, एक नॉन इन्वर्टर। तो क्या इन्वर्टर जो टेक्नोलॉजी होती है क्या वो इन्वर्टर पे हमारा चल जाता है एयर कंडीशन या इन्वर्टर पे नहीं चलता है? कई लोगों को ये सवाल बहुत ही कंफ्यूज करता है। और दूसरा सवाल होता है जो एयर कंडीशन में टन्स होते हैं, जैसे 1.5 टन्स, 1 टन, इनमें क्या होता है, ये कैसे, ये पावर कंजप्शन होता है या कूलिंग कैपेसिटी इस पर डिपेंड करती है। इन सारी चीज़ों का जो भी ये सवाल है इनके सारे के सारे जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही नॉलेजफुल होने वाली है आप लोगों के लिए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली लेटेस्ट टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस की अपडेट आपसे कभी भी मिस ना हो। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, फर्स्टली हम आपको बताते हैं कि एयर कंडीशन वर्क कैसे करता है। जब भी देखिए इसमें सिंपल सा आपका जो एक आपकी स्प्लिट एयर कंडीशन होते हैं, इसमें क्या होता है आपका जो इंडोर यूनिट होती है उसमें आपकी एक कॉइल होती है जो इस तरीके से राउंड राउंड होती है। आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है किस तरीके से इसमें एक कॉइल्स होती है। तो वो उसके अंदर क्या होता है, हमारी गैस जो होती है वो काफ़ी हाई प्रेशर पे कंप्रेस होके एक कूलिंग करती है, जिससे हमारी एयर कंडीशन कूल होती और उस कूलिंग को हमारा जो ब्लोवर होता है उसको एक तरीके से हवा में बदल के हमारे पूरे रूम को कूल करता रहता है। तो इस तरीके से देखिए जो आउटडोर यूनिट होती है उसमें कंप्रेसर होता है जो कि हमारी गैस को कंप्रेस करता है एक निश्चित प्रेशर पे आकर के, वहाँ से वो गैस रिलीज होती है, तो काफ़ी फास्ट कूलिंग होती रहती है। अगर हम बात करते हैं, देखिए दो तरीके की इन होती है एसी आपकी, एक इन्वर्टर एक नॉन इन्वर्टर। तो inverter AC में क्या डिफरेंस होता है और Non Inverter AC में क्या डिफरेंस होता है और किस तरीके से ये पावर कंजप्शन लेती हैं। तो पहले हम बात करते हैं नॉन इन्वर्टर। तो Non Inverter AC में क्या होता है, जैसे आपने 24 डिग्री सेल्सियस आपका टेम्परेचर सेट कर लिया रूम का, तो जो हमारी एसी जो है वो फुल स्पीड पे ऑन होगी और 24 डिग्री का जब टेम्परेचर अचीव कर लेगी उसके बाद क्या होगा, आउटडोर जो होता है हमारा कंप्रेसर यूनिट वो ऑफ हो जाता है। तो उसके बाद क्या होगा, हमारा कमरा जो रहेगा रूम वो हीट होना शुरू हो जाएगा, मतलब उसका टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो जाएगा। जैसे 24 हमने सेट किया, जब वो 25 पहुंचेगा तो हमारा कंप्रेसर जो होगा फुल स्पीड से फिर से रन करेगा। तो इस तरीके से ये प्रोसेस चलता रहता है। जब भी इंक्रीज होता है टेम्परेचर हमारा कंप्रेसर फिर से ऑन होता है और जब अचीव हो जाता है तो वो कंप्रेसर हमारा ऑफ हो जाता है। ये नॉन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी होती है। और इन्वर्टर टेक्नोलॉजी में क्या होता है, जब अगर मान लिया हमने 24 सेट किया, जैसे हमारे एसी अचीव कर लेती है 24 डिग्री सेंटीग्रेड को, तो हमारा कंप्रेसर क्या होता है बहुत ही स्लो डाउन हो जाता है और धीमे धीमे वर्क करता रहता है।
और कंप्रेसर हमारा बंद नहीं होता, जिससे क्या रहता है हमारी एसी का टेम्परेचर कभी बढ़ता नहीं है। बिल्कुल जब तक आप ऑन रखेंगे एसी को वो अचीव रहेगा 24 डिग्री सेल्सियस ही, जिससे क्या रहेगा हमारा कंजप्शन भी बहुत कम होगा लाइट का, क्योंकि बार बार एक तरीके से जर्क लोड जो होता है वो Non Inverter AC पे जर्क लोड आपका पड़ता है। तो पूरी आप गौर करते होंगे कि घर की लाइट में एक हल्का सा डिमर होता है इस तरीके से जैसे कंप्रेसर ऑन होता है, तो जिससे हमारा क्या रहता है बिल कंजप्शन भी ज़्यादा हो जाता है और हमारी कूलिंग भी उतनी प्रॉपर नहीं हो पाती जितनी हमारी inverter AC में रहती है। तो हम बेटर आप लोगों के लिए यही रहेगा कि जब भी आप परचेज़ करें inverter AC परचेज़ करें। इन्वर्टर का, मत, का मतलब ये नहीं है कि आपकी एसी जो है वो इन्वर्टर पे चलेगी, ये सिर्फ एक टेक्नोलॉजी का है, ये टेक्नोलॉजी का नाम दिया गया है इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। अब हम बात करते हैं इसमें टन्स क्या होता है। जैसे आप लोग रूम के हिसाब से लेते हैं 1.5 टन है, 1 टन, तो इसका मतलब पावर कंजप्शन से हमारा कुछ भी नहीं होता है। 1 टन या वन, 1.5 टन या 2 टन 3 टन जितना भी आप लेना चाहते हैं, इसका मतलब होता है कि आपके रूम में जैसे हमने 1.5 टन का एसी लिया तो जो एक सिंपल सा समझिए कि 1.5 टन आपके रूम में बर्फ़ रखी हुई है, जितनी कूलिंग वो करेगी उतनी ही आपकी 1.5 टन की एसी करेगी। तो सिंपल सा ये आइस से कूलिंग से इसका मेथड है। ऐसा नहीं 1.5 टन की है तो बहुत ज़्यादा वो 1.5 टन एक कंजप्शन पावर कंजप्शन लेगी, ऐसा कुछ भी नहीं। नॉर्मली अगर आप 24 डिग्री सेंटीग्रेड सेट करके रखते हैं तो आपकी एसी जो है लगभग 700 से 1200 वाट के बीच में आपकी चलती रहती है, ऐसी कोई भी दिक्कत नहीं अगर रूम प्रॉपरली क्लोज है, एयर लीकेज वगैरह उसमें रूम में नहीं है। तो बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। अगर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे आप कमेंट्स कर सकते हैं और हमारे चैनल पे बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली लेटेस्ट टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस की अपडेट आपसे कभी भी मिस ना हो। Thank you.